Hello student, welcome to the online classes. My name is Minkal Verma और आज अपन पढ़ेंगे Alphabet का लेटर ई। कौन सा लेटर पढ़ेंगे अपन? आज अपन Alphabet में Alphabet का लेटर ई पढ़ेंगे। ओके स्टूडेंट, तो आज अपन पढ़ेंगे ई। ई फॉर एलिफेंट। आप भी अपनी Alphabet की बुक को निकालो और मेरे साथ पढ़ो ई। ई फॉर एलिफेंट। देखो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये बड़ा सा एक ई फॉर एलिफेंट बना हुआ है। बोलो E, E for elephant, E for elephant. और जो अब आएगा ये है हमारा स्मॉल लेटर। अल्फाबेट्स को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। ये है हमारा कैपिटल लेटर ई और ये है हमारा स्मॉल लेटर ई। तो बोलो E for elephant, capital letter, और ये है हमारा small letter E. E for elephant. क्या होता है ई फॉर एलिफेंट? कैसे? ऐसा। ई फॉर एलिफेंट। एलिफेंट को आपने देखा होगा, एलिफेंट कैसा दिखता है? एकदम बड़ा सा, भारी, कैसा ये है एलिफेंट। एलिफेंट पे लोग बैठना पसंद करते हैं, एलिफेंट की सवारी करना पसंद करते हैं। मुझे भी एलिफेंट बहुत पसंद है। ये है एलिफेंट। एलिफेंट कैसा दिखता है? मोटा सा, एकदम क्यूट सा। ई फॉर एलिफेंट। क्या है ये? E for elephant, E for elephant. ये है हमारा कैपिटल लेटर ई, ये है हमारा स्मॉल लेटर ई और ये है हमारा एलिफेंट। देखो ये एलिफेंट की कितनी प्यारी ड्राइंग है। यहाँ पर एलिफेंट क्या कर रहा है? एकदम स्माइल। और एलिफेंट क्या है? हैप्पी। E for elephant. अब अपन आगे बढ़ते हैं। वाओ, ई फॉर ईगल। हमने पहले पढ़ा ई फॉर एलिफेंट, अब आया है ई फॉर ईगल। ईगल का मतलब होता है बाज। सारी चिड़ियाओं में से बड़ा कौन सा होता है? कौन सा? ये वाला बर्ड होता है जो कि थोड़ा साइज में बड़ा होता है। ईगल हवाओं में तेज तेज बहुत देर देर तक उड़ते हैं, बहुत ऊंचाइयों में उड़ते हैं। और ईगल जो छोटे छोटे इंसेक्ट्स होते हैं उनको भी ईगल क्या करते हैं? खा लेते हैं। ई फॉर ईगल। जो छोटी छोटी बर्ड्स होती है वो ईगल से डरती है।
ई फॉर ईगल, बाज। इनकी आईज जो होती है बहुत तेज होती है। ई फॉर ईगल, ये दूर की चीजों को देख सकती है और ये दूर दूर तक उड़ सकते हैं। और ये साइज में चिड़िया वगैरह से क्या होते हैं? बड़े। तो E for eagle, E for होता है ई फॉर होता है ईगल। देखो आप ईगल की ड्राइंग को देख रहे हो यहाँ पे, ये किसकी पिक्चर है? ये है ईगल की पिक्चर। अब अपन आगे बढ़ते हैं। E for egg. E for क्या होता है? एक होता है ई फॉर एलिफेंट, एक होता है ई फॉर ईगल, और एक क्या होता है? एक होता है ई फॉर एग। एग आपने देखा है? हाँ, कुछ कुछ बच्चों ने देखा होगा, छोटे छोटे एग घोंसलों में पड़े रहते हैं। वो किसके चिड़िया क्या देती है? अंडे। तो ई फॉर एग। एग में से क्या निकलती है? बर्ड्स। बर्ड्स किसमें से निकलती है? एग में से। ई फॉर एग क्या होता है? E for egg. E for होता है E for elephant, E for होता है E for eagle, E for होता है ई फॉर एग। क्या होता है? E for egg. हम्म, ये है हमारा कैपिटल लेटर, ये है हमारा स्मॉल लेटर ई, और अब आया है E for eyes. Eyes, eyes सबके पास होती है। आईज का मतलब होता है आंखें, और जिनके पास आईज नहीं होती है वो कुछ भी नहीं देख सकते। अपने पास आईज है, अपन आईज को, आईज से क्या कर सकते हैं? सबको देख सकते हैं, सारे कलर्स को देख सकते हैं अपन। ये जो प्यारा सा संसार है, रंगों का रंगीन संसार, इसे अपन किससे देखते हैं? आईज से। तो आईज क्या है हमारे लिए? इम्पोर्टेंट। तो ई फॉर आईज क्या है? E for eye, eye means आंख। अब देखो आंखों से अपन सबको देख सकते हैं, और जिनके पास आंखें नहीं होती है वो चल भी नहीं पाते हैं, कहीं टकरा जाते हैं। आंखों से अपन कहीं पे टकराते भी नहीं हैं और सेफ भी चलते हैं। E for eye, E for होता है E for elephant, E for होता है E for eagle, E for होता है E for egg, E for होता है E for I, E for होता है E for elephant, E for होता है E for eagle, E for होता है E for egg, E for होता है ई फॉर आई। अब ये जो वीडियो है वो मैं आपको कैसे दिखाऊंगी? साउंड के साथ। क्या आप तैयार हो इसके लिए? चलो अपन
I.
Capital E, small e.
और E.
E for elephant.
E for elephant. E for eagle.
E for eagle. E
E for egg.
egg. E for eye.
For eye. देखा आपने? E for elephant, E for eagle, E for egg, E for eye. Capital letter E और ये है हमारा स्मॉल लेटर ई। अब आप ई को बार बार रिवाइज कीजिए, अच्छे से इसको लर्न कीजिए और ई की जो सारी ड्राइंग्स है वो आप देखिए और उससे आप सीखिए। तब तक के लिए guys take care and thank you.